हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। चैनल पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों आज के plan की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको चार बेडरूम के साथ ये डिज़ाइन मैं आपको डिस्कस करूँगा। Thirty eight by forty eight, forty two sorry अड़तीस बाई बयालीस में पूरा plan बनाया गया है। ये टोटल गांव के हिसाब से plan बना है, जिसमें आपको चार बेडरूम मिलता है, किचन मिलता है, स्टोर प्लस वॉशरूम एरिया, यहाँ पे बरामदा और प्लस Porch के साथ में प्यारा सा डिजाइन आपको मिलेगा। तो ज़्यादा देरी नहीं करेंगे और आपको डिटेल बताएंगे। चैनल पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं तो आप हम कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो जो भी मैंने यहाँ पे कॉलम दिया उसको थोड़ा हाईलाइट कर दिया है येलो कलर से, ताकि थोड़ा चीज़ें आपको क्लियर रहे। और कितने नंबर आप कॉलम है, सारी चीज़ें, सारी डिटेल, एक एक चीज़ें मैं साइज वगैरह सब कुछ बताऊंगा। तो पूरा वीडियो आप अंत तक देखें, तभी आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। बहुत लोग कमेंट करते हैं वीडियो पे कि हमको पूरा डिटेल नहीं समझ में आया। अगर आप वीडियो भगा के देखेंगे, स्किप करके देखेंगे तो आपको वीडियो नहीं समझ में आएगा। तो आप प्लीज़ पूरा वीडियो अंत तक देखें, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हैं दस बाई दस का कॉलम है सिंगल फ्लोर के लिए, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे बरामदे का जो कॉलम है इसकी हाइट हम यहाँ पे कम रखेंगे, आठ फीट ही रखेंगे यहाँ पे इस तरीके से। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपका ये पूरा ये कॉलम हो जाएगा। अब कितने नंबर आप कॉलम हो गए उसको भी आप समझ लीजिए। चार पीछे चार चार आठ, आठ चार बारह, बारह चार सोलह, सोलह चार बीस, दो बाईस नंबर ऑफ कॉलम्स इसमें आपके टोटल हो जाएंगे दोस्तों। चलिए, अब बाहर की जो दीवार है उसको मैंने दस इंची का रखा है फॉर सेफ्टी रीजन, ताकि कोई तोड़ करके मकान में घुसे ना। और अंदर की जो भी दीवार है वो सब पाँच इंची, बाहर की दीवार दस इंची, अंदर की जो भी दीवार है सब पाँच इंची आपको मिलेंगी। इस तरीके से आप देख लीजिए, बाहर की दीवार दस इंची और अंदर की दीवार आपको पाँच इंची मिलेगी। बाहर की दीवार दस इंची रखने का दो रीज़न है। पहला जैसे सेफ्टी, मान लीजिए कोई दीवार तोड़ करके मकान में घुसे ना, और प्लस जैसे विंडो वगैरह आप लगाते हैं, खिड़की वगैरह आप लगाते हैं, तो उससे दीवार में क्रैक होता है, क्योंकि खिड़की का वजन तो काफ़ी ज़्यादा होता है, जिससे दीवार में क्रैक डेवलप होता है अगर आप पाँच इंची की दीवार रखते हैं उस सिचुएशन में। तो इसीलिए यहाँ पे दस इंची की दीवार रखी जाती है दोस्तों। तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि ये दस इंची की दीवार हम क्यों रखते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपका ये पूरा वाल वगैरह यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। चलिए, अब इसका कुर्सी लेवल मतलब प्लिंथ लेवल हम यहाँ पे डिवाइड कर देते हैं ताकि चीज़ें आपको थोड़ा क्लियर हो जाए। और हाँ, प्लिंथ का एक चीज़ का ध्यान आपको ज़रूर रखना है कि कुर्सी लेवल आपको इस लेवल तक रखना है ताकि वाटर लॉगिंग वगैरह की अगर आसपास दिक्कत है तो आपको प्रॉब्लम ना आए, आपके मकान में सीलन वगैरह की दिक्कत ना आए, ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो इसीलिए कुर्सी लेवल आपको इस तरीके से रखना है ताकि आसपास पानी अगर लगे भी तो आपके मकान में कोई दिक्कत ना आए। इस तरीके से आप देख लीजिए, इस तरीके से आपका जो कुर्सी लेवल है मतलब प्लिंथ लेवल है आपका यहाँ तक रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपका प्लिंथ लेवल वगैरह डिवाइड हो गया। मकान बना लिया, कुर्सी बना ली, मकान में एंट्री करने के लिए आपको सीढ़ियाँ यहाँ पे देनी होंगी। तो ये आपकी हो जाएंगी सीढ़ियाँ। इस तरीके से आप देख लीजिए, इस तरीके से हो जाएंगी आपकी सीढ़ियाँ। इस तरीके से आप इस स्टेप्स को यूज करके मकान में एंट्री कर जाएंगे इस तरीके से। ठीक है, ठीक है, अब यहाँ पे आपने आप एंट्री करेंगे, ये आपका छोटा सा पोर्च एरिया रहेगा, पोर्च थोड़ा सा लुक देने के लिए। उसके बाद यहाँ पे बरामदा, पोर्च प्लस बरामदा काफ़ी स्पेसियस हो जाएगा। और यहीं पे दिया है एक गेस्ट रूम। इस गेस्ट रूम का दरवाज़ा बाहर से ज़रूर दें, क्या होता है कोई गेस्ट वगैरह आए तो उनको बैठने में दिक्कत ना हो, मीन्स कि आपके मकान की जो प्राइवेसी है वो डिस्टर्ब ना हो, इसीलिए बाहर से दरवाज़ा देना रहता है ताकि कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो। ठीक है, तो ये आपका गेस्ट रूम हो गया। इसके बाद यहाँ पे इस जगह पे आपका रहेगा मेन गेट, इस पर्टिकुलर एरिया पर रहेगा आपका मेन गेट यहाँ पे। ठीक है, ये मेन गेट से आप एंट्री करेंगे आगे, और इस गेस्ट रूम में आपको अंदर से भी दरवाज़ा दे देना है। यहाँ पे आपका अंदर से भी एक दरवाज़ा रहेगा ताकि कोई गेस्ट वगैरह आए तो अगर उनको चाय नाश्ता आपको सर्व करना है, देना हो तो आप अंदर से उनको चाय नाश्ता दे सकें दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो ये पूरा आपका आँगन एरिया है, काफ़ी स्पेसियस है, साइज वगैरह भी मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पे आप देखते हैं तो आपको मिलता है ये किचन, ये वाला हिस्सा आपका हो गया किचन का। किचन के प्लेटफॉर्म आपको इस तरीके से मिल जाएगी। ठीक है, इससे लगा हुआ आपको एक स्टोर एरिया आपको मिलेगा, किचन से लगा हुआ आपको यहाँ पे स्टोर एरिया मिलेगा। इसमें आप महीने का राशन वगैरह स्टोर कर सकते हैं, जो भी किचन, जो भी महीने का राशन है आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं इस तरीके से। और यहाँ पे देखेंगे तो एक आपका बाथरूम, टॉयलेट बाथरूम दोनों आप चाहें तो रख सकते हैं, अन्यथा टॉयलेट ही रख सकते हैं, आपकी चॉइस है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे एक बेडरूम है, इसका दरवाज़ा आपका यहाँ पे लग जाएगा इस तरीके से। ठीक है, ये आपका दरवाज़ा यहाँ पे लग जाएगा। पीछे की तरफ दो बेडरूम आपको दिए गए हैं, पीछे की तरफ ये आपका इसका दरवाज़ा आपका इस तरीके से यहाँ पे लग जाएगा इस तरीके से। ठीक है, और ये आपका पूरा plan है, बीच में आपका ये सीढ़ी दिया गया है। ठीक है, तो ये इस तरीके से पूरा plan आपको मिलेगा और फाइनल होने के बाद आपको इस तरीके से पूरा मकान यहाँ पे दिखेगा दोस्तों। इस तरीके से खिड़की वगैरह इसमें चारों साइड आप देख सकते हैं, क्योंकि गांव का plan है और भी स्पेस है क्लाइंट के पास। चलिए दोबारा रिपीट कर देते हैं। फ्रंट से एंट्री करेंगे, पोर्च एरिया, इसके बाद ही मिलेगा आपको बरामदा, साइज भी मैं आपको आगे बताता हूँ। इसके बाद एक गेस्ट रूम, इसका दरवाज़ा एक बाहर से है और एक अंदर से भी यहाँ पे कनेक्टिविटी रखी गई है दोस्तों। इसके बाद मेन गेट, मेन गेट से एंट्री करेंगे तो आपका हॉल एरिया, ये आपका दूसरा बेडरूम। ठीक है, ये दूसरा बेडरूम हो गया। इसके दरवाज़ा आप यहाँ पे रख सकते हैं या फिर यहाँ पे रख सकते हैं। वैसे यहाँ पे रखेंगे तो ठीक है, इससे आपको थोड़ा आने जाने में दिक्कत नहीं होगी। मान लीजिए इधर सोफा लगा लिए तो बैठने उठने में दिक्कत ना हो। ठीक है, पीछे की तरफ आपको दो बेडरूम मिलते हैं, बीच में आपको सीढ़ी, इधर आपको किचन प्लस स्टोर, ये आपका टॉयलेट बाथरूम है, बीच में आपका इधर टॉयलेट बाथरूम। सीढ़ी आप समझ लीजिए ऊंचाई छः इंची है, थ्रेड दस इंची है, चौड़ाई साढ़े तीन फीट और ये डॉग लेग में इस तरीके से सीढ़ी आपका रहेगा। तो ये इस तरीके से पूरा ये plan आपको मिलेगा। आप चलते हैं साइजेस पे, फटाफट वीडियो लाइक कर दें क्योंकि ऐसे वीडियो बनाने में बहुत सारी मेहनत लगती है, तो वीडियो लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करें दोस्तों। ठीक है, तो आप देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे आपका ये हो जाएगा साइज अड़तीस फीट, यहाँ से यहाँ तक अड़तीस फीट, बाई बयालीस फीट, अड़तीस बाई बयालीस में आपको ये पूरा plan आपको यहाँ पे मिलेगा, जिसमें दस फीट बाई आठ फीट का आपका ये पोर्च एरिया आपको मिलेगा। यहाँ पे बरामदे की बात करें, बाईस फीट नौ इंच इंटू दस फीट दस इंच में आपको बरामदे एरिया और बारह बाई चौदह का आपको ये रूम, पहला रूम जो गेस्ट रूम है, मिलेगा। अगर हम पैसेज की बात करें साढ़े सात, इसमें आप चाहें तो दरवाज़ा बड़ा साइज़ का भी आप लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इसके बाद ये रूम बारह बाई चौदह का दूसरा रूम भी आपको मिलेगा। साढ़े आठ बाई पाँच फीट एक इंच का आपका ये आपका बाथरूम एरिया, टॉयलेट बाथरूम दोनों आपको इस तरीके से मिलेगा। ये वाला रूम भी बारह बाई चौदह का आपको मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे साढ़े सात फीट में आपका ये सीढ़ी आपको मिल जाएगा। इसके बाद ये बारह फीट बाई चौदह फीट का आपको ये दूसरा रूम यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और ये पाँच फीट एक इंच इंटू आठ फीट छः इंच का आपको ये स्टोर एरिया, जो भी महीने का राशन वगैरह है किचन का, उसमें आप रख सकते हैं। और साढ़े आठ फीट साढ़े आठ फीट बाई दस में आपका ये किचन एरिया, जो किचन है ये आपका रखा गया है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपका तेरह फीट जो ये रूम दिया गया है इंटू साढ़े पंद्रह फीट का आँगन एरिया आपको मिलेगा, साढ़े पंद्रह बाई तेरह का आपका आँगन एरिया। तो ये इस तरीके से पूरा plan आपको इस तरीके से मिलेगा। जो भी कॉलम है मैंने मेंशन कर दिया, इसका स्क्रीनशॉट आप चाहें तो ले सकते हैं दोस्तों। तो ये छोटा सा plan, छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए विदा लेता हूँ।